नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel rewantraj mathematics में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं रीट एग्जाम 2021 के लिए Latest News के बारे में। 11 फरवरी की सबसे बड़ी खबर, 25 अप्रैल को परीक्षा को लेकर सबसे बड़ी खबर, आपके सभी सवालों के जवाब इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो दोस्तों, यदि आप रीट की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे चैनल पर लगातार मॉडल पेपर अपलोड हो रहे हैं, आप उनसे ज़रूर जुड़ें, वो आपके लिए फ़ायदेमंद सिद्ध होंगे। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं Latest News क्या है। इससे पहले यदि आप चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, शिक्षा मंत्री को सौंपा ज्ञापन। दोस्तों, मैं आपको पहले भी बता दूं, मैंने पहले भी कहा है, परीक्षा तिथि आगे बढ़े या नहीं बढ़े, आप अपनी तैयारी 25 अप्रैल मानकर करें, लेकिन जो भी न्यूज़ आती है उससे आपको अवगत कराना भी ज़रूरी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये आज ही की खबर है। महावीर जयंती 25 अप्रैल को होने वाली रीट परीक्षा तिथि को बदलने की मांग को लेकर जैन सिटीजन फाउंडेशन का प्रतिनिधिमंडल सलाहकार राजेंद्र के गोदा के नेतृत्व में शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा से मिले। प्रतिनिधि मंडल ने शिक्षा मंत्री को ज्ञापन देकर महावीर जयंती के दिन परीक्षा आयोजित नहीं करवाने की मांग की है। गोदा ने बताया कि यह दिन जैन समाज के लिए महत्वपूर्ण पर्व है। मंत्री डोटासरा ने शिष्टमंडल को आश्वासित किया है कि इस संबंध में जल्दी ही मुख्यमंत्री से बात करके उचित निर्णय लिया जाएगा। संस्थापक संस्थापक अध्यक्ष सुधीर जैन गोदा, सचिव अशोक जैन कोटलेर, ट्रस्टी प्रमोद जैन, भारत भूषण अजमेरा रहे मौजूद। इधर देखिए, रीट परीक्षा अल्पसंख्यक आयोग के पूर्व अध्यक्ष जसवीर सिंह ने मुख्यमंत्री को पत्र लिखकर परीक्षा तिथि में बदलाव करने की मांग की। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं, और गोविंद सिंह जी डोटासरा ने भी कहा है कि मुख्यमंत्री से इस संबंध में जल्दी बात करके उचित निर्णय लिया जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि अभी यहाँ पर यह फिक्स नहीं हुआ है कि 25 अप्रैल से बढ़कर कितने दिन आगे बढ़ सकती है। यदि ज़्यादा नहीं बढ़ी और यदि आपने अभी तैयारी छोड़ दी तो आपका घाटा हो सकता है दोस्तों, इसलिए आप 25 अप्रैल मानकर ही करें। अब चांस भी बन रहे हैं कि आगे पीछे हो जाए, लेकिन कितनी आगे होगी ये मुख्यमंत्री जी के निर्णय के बाद ही जो है सब कुछ क्लियर हो पाएगा। तो आप अपनी तैयारी मान के करें। ये थी आज की रीट से संबंधित महत्वपूर्ण न्यूज़। आपको क्या लगता है कि ये रीट 25 अप्रैल को होगी या नहीं होगी? अगर नहीं होगी तो कितनी आगे जा सकती है? आप अपना सुझाव जरूर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, thank you.